हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी ज्ञान पे। तो आज हम यहाँ पर आपकी यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा यानी कोटा विश्वविद्यालय की यहाँ पर आपके जो bsc 1st year में आपका मैथमेटिक्स यानी मैथ्स में आपका सेकंड पेपर होता है एडवांस कैलकुलस, जिसमें आपकी दो बुकें चलती है। एक तो बुक होती है आपकी Differential Calculus यानी अवकलन गणित वाली, और सेकंड बुक होती है आपकी Integral Calculus यानी समाकलन गणित वाली। तो इस पेपर में यहाँ पर आप देखेंगे 2018 से लेकर जो 2022 के यहाँ पर जितने भी यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा में यहाँ पर आपके इस ये पेपर हुए यहाँ पर आपके, तो उसका हम यहाँ पर पुराने साल के पेपर का यहाँ पर एनालिसिस करने वाले हैं। और आप सबको पता ही है कि जो पुराने साल के पेपर रहते हैं वो आपकी यूनिवर्सिटी एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि इसमें से कई क्वेश्चन वो रिपीट होते हैं। तो इसलिए आप पेशेंस में आके इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। साथ में हम यहाँ पर किस प्रकार से आपको सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी की तैयारी करनी है वो भी हम इस वीडियो में यहाँ पर बताने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखिएगा, और जो भी स्टूडेंट्स इस चैनल पर नए हैं इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको हमेशा इस चैनल पर बीएससी से रिलेटेड स्टडी मटेरियल साथ में यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करवाई जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पेपर कितने नंबर का होगा, तो ये 75 है यानी 75 नंबर का पेपर होगा। आपका जो फर्स्ट पेपर था एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा यानी अमूर्त बीजगणित वाला, वो आपके 50 नंबर का पेपर था। लेकिन ये जो पेपर होगा उसके बाद जो आपका थर्ड पेपर होगा वेक्टर कैलकुलस और टू डी और थ्री डी ज्योमेट्री वाला, वो भी आपका 75 नंबर का होगा। तो ये पेपर कितने नंबर का होगा, यहाँ पर आपके 75 नंबर का होगा। अगर ये 75 नंबर का पेपर है तो इनकी जो नंबरिंग है अंदर की वो भी यहाँ पर आपकी चेंज हो जाती है। ऐसा हालांकि आपको पैटर्न तो पता ही होगा, तभी हम इस वीडियो में यहाँ पर पैटर्न के ऊपर भी बात करते हुए चलेंगे। तो यहाँ पर जो सेक्शन ए है, इस सेक्शन ए में क्या होता है, ज़्यादातर आपकी डेफिनेशन यानी आपकी परिभाषा यहाँ पर पूछी जाती है और यहाँ पर आपसे कुछ क्वेश्चंस भी यहाँ पर पूछ ली जाते हैं। तो इसमें क्या होता है कि यहाँ पर आपके 10 क्वेश्चंस आएंगे और 10 के 10 क्वेश्चंस करना जरूरी होता है और हर क्वेश्चन कितने नंबर का होगा, एक नंबर का यहाँ पर होता है। इस हिसाब से यहाँ पर आपके जो सेक्शन ए है टोटल कितने नंबर का हो जाएगा, यहाँ पर आपके 10 नंबर का हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं जो 2018 के पेपर पे हम यहाँ पर सबसे पहले बात कर रहे हैं, तो 2018 में यहाँ पर आप देखेंगे किस प्रकार की डेफिनेशन पूछी गई थी कि पदिक समीकरण की परिभाषा बताइए, वक्रता केंद्र को परिभाषित कीजिए, आइलर प्रमेय बताइए, यहाँ पर अधिकतम होने के आवश्यक प्रतिबंध लिखिए, केंद्रज को परिभाषित कीजिए, बहुल विधि को यहाँ पर बताइए, गामा फंक्शन, समतल वक्रों की लंबाई, यहाँ पर परिक्रमण को ठोस पृष्ठ को परिभाषित कीजिए, डिरिचलेट समाकलन को परिभाषित कीजिए। अब यहाँ पर आप देखेंगे जितनी भी यहाँ पर आपकी प्रीवियस ईयर चार साल पाँच साल पुराने पेपर में जितनी भी डेफिनेशन पूछी गई है या जो और पूछे जाने के चांस है, तो इस सब के ऊपर हमने यहाँ पर एक सेपरेट आपके लिए यहाँ पर वीडियो बना रखा है। लगभग दो वीडियो हमने यहाँ पर आपके लिए सेक्शन ए के लिए बना रखा है, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाला है। लगभग उसी में से आपको यहाँ पर 10 में से आप मान लीजिए कि 8 9 या 10 भी क्वेश्चन आपको उस सीरीज में से यहाँ पर आपको देखने को मिल सकते हैं। तो आप जो यहाँ पर हमने दो वीडियो बना रखे सेक्शन ए के लिए आपके लिए यहाँ पर सेपरेट यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा के पैटर्न के आधार पर आप उसे जरूर देख लीजिएगा। विद सॉल्यूशन हमने वहाँ पर आपके लिए करवा रखी है, तो उसे काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स उस वीडियो को देख भी चुके हैं, तो उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जिससे आपका पूरा सेक्शन ए है वो अच्छी तरह से कंप्लीट आपका हो जाएगा। अब बात करते हैं हम यहाँ पर सेक्शन बी में। तो सेक्शन बी में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप सबको ये तो पता ही है कि हर यूनिट में यहाँ पर दो क्वेश्चन दिए जाएंगे और ये आप देख सकते हैं जैसे कि यूनिट फर्स्ट में दो क्वेश्चन दिए गए, सेकंड और थर्ड। इन दो क्वेश्चन में से केवल आपको कोई सा भी एक क्वेश्चन को ही अटेम्प्ट करना होता है, क्योंकि जो दो क्वेश्चन आते हैं हर यूनिट में वो अथवा वाले आपके रहते हैं। ये जैसे हर यूनिट में दो क्वेश्चन आएंगे, उन दो में से केवल एक क्वेश्चन को ही आपको यहाँ पर अटेम्प्ट करना है, जो भी आपको अच्छी तरह से आता है। और सेक्शन बी में हर क्वेश्चन कितने नंबर का होगा आपके, सात नंबर का होगा। इस हिसाब से यहाँ पर आप देखिए पाँच यूनिट में से आपको पाँच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने, इस हिसाब से आपके जो सेक्शन बी है टोटल कितने नंबर का हो जाएगा, पैंतीस नंबर का यहाँ पर आपकी हो जाएगा, यानी थर्टी फाइव नंबर का। तो यहाँ पर आप देखिएगा यूनिट नंबर फर्स्ट में दो हज़ार अठारह में किस प्रकार के क्वेश्चन आए थे कि निम्न वक्रों का प्रतिच्छेद कोण यहाँ पर ज्ञात कीजिए, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्ड यहाँ पर जो कि यहाँ पर पूछा गया है वक्रता त्रिज्या का ये वाले चैप्टर्स में, यानी Curvature रेडियस का यहाँ पर ये चैप्टर है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये दोनों क्वेश्चन से। और एक बात हम आपको और बता दें कि यहाँ पर जितने भी आपके Differential Calculus में आपके चैप्टर्स होते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपके Curvature हुआ यानी वक्रता वाला चैप्टर हुआ, चाहे आपके Asymptotes हुआ, और आपके यहाँ पर Pedal Equation यानी पदिक समीकरण वाला चैप्टर हुआ, साथ में यहाँ पर आपके Partial Differentiation यानी आपके आंशिक अवकलन वाले चैप्टर्स हुए। तो इन सभी चैप्टर्स को हमने पूरा कंप्लीट करवा रखा है, लगभग सभी क्वेश्चंस हमने आपके लिए यहाँ पर सॉल्व करा रखे विद एग्जाम्पल। और उन उन्हीं क्वेश्चंस में आपने हमको जो मोस्ट इंपोर्टेंट बताया वो प्रीवियस ईयर में आए हुए पेपर है जो आने के चांस बने रहते हैं। तो ये पूरी हमने सीरीज बना रखी है आपके लिए, आप इससे अच्छी तरह से देख सकते हो और इस पूरे चैप्टर्स की यहाँ पर आप अच्छी तरह से तैयारियाँ कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर आपकी जो सेकंड बुक होती है Integral Calculus यानी समाकलन गणित वाली, उसमें हमने जो बीटा एंड गामा फंक्शन जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके चैप्टर होता है उसको भी हमने यहाँ पर उसकी भी सीरीज यहाँ पर बना रखी है। तो इन सभी की सीरीज के यहाँ पर इन सभी चैप्टर्स की PLAYLIST का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप सभी क्लासेस को देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर थर्ड यहाँ पर आ जाता है आपकी, यहाँ पर ये यूनिट नंबर फर्स्ट के दोनों क्वेश्चन हो जाते हैं। अब बात करते हैं हम यहाँ पर यूनिट नंबर सेकंड की, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये Partial Differentiation यानी आंशिक अवकलन वाले चैप्टर्स में से ये पूछा गया है। उस, उस सीरीज में हमने यहाँ पर इसे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन भी बताया था, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन पूछा गया है और काफ़ी अच्छे लेवल का ये क्वेश्चन है। इस साल इसके आने के यहाँ पर चांस काफ़ी बने रहे यहाँ पर रहते हैं। उसके बाद यहाँ पर बात करेंगे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की, जो कि यहाँ पर आपके मैक्सिमम और मिनिमम वाले चैप्टर्स में से पूछा गया है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं हम यहाँ पर यूनिट नंबर थर्ड की, जिसमें यहाँ पर जो आप सबका फेवरेट चैप्टर अनंत स्पर्शिया यानी Asymptotes, जिसपे हमारे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स उस वीडियो को देख चुके हैं, जो हमने इसे पूरा चैप्टर आपके लिए सॉल्व करवा रखा है, आप भी जाके देख लीजिएगा, काफ़ी यहाँ पर इंपॉर्टेंट वो क्लासेस है। तो ये अनंत स्पर्शिया वाले चैप्टर्स में से आपके यहाँ पर ये पूछा गया है और काफ़ी ईजी चैप्टर होता है, अगर आप इसके कंसेप्ट को अच्छी तरह से समझ जाते हैं तो ये चैप्टर आपके लिए बिल्कुल आसान हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पर आप देखेंगे, जो कि यहाँ पर आने वाले वाले चैप्टर्स में यहाँ पर पूछा गया है। अब बात करते हैं यहाँ पर यूनिट नंबर फोर्थ की। यूनिट नंबर फोर्थ में आप ये क्वेश्चन देख सकते हैं, जो कि परवलय x square equal to four a y. तो यहाँ पर ये आपकी जो सेकंड बुक होती है आप पर आपके समाकलन गणित वाली यानी Integral Calculus, उस वाली बुक में से यहाँ पर पूछा गया है चाप की लंबाई का ये क्वेश्चन है। फिर इसी के बाद यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर जो क्वेश्चन है यहाँ पर आ जाता है नेक्स्ट ये यहाँ पर दीर्घवृत्त एक्स स्क्वायर अपॉन में A square plus Y square upon B square equal to one की परित यहाँ पर परिक्रमण कराने वाली घना आकृति का यहाँ पर आपको आयतन यहाँ पर बताना है। अब बात करते हैं हम यहाँ पर यूनिट नंबर फिफ्थ की। यूनिट नंबर फिफ्थ को भी आप यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। और ये जो ये क्वेश्चन पूछा गया है आपके बीटा एंड गामा फंक्शन वाले चैप्टर्स में पूछा गया है। और ये वाला जो यहाँ पर क्वेश्चन देख सकते हैं, ये क्वेश्चन हमने आपको यहाँ पर उस सीरीज में सॉल्व भी करवा रखा है, जो कि यहाँ पर क्या लिमिट आपकी जीरो टू इन्फाइनाइट दे रखी है, एक्स डी एक्स अपॉन में वन प्लस एक्स की पावर यहाँ पर सिक्स इक्वल टू पाई यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर रूट क्यूब यहाँ पर आपको दे रखा है थ्री की रूट में। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन हो जाता है। उसके बाद हम यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है। यहाँ पर आपके इसी यूनिट नंबर, इसी यूनिट का यहाँ पर आपके ये क्वेश्चन है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये त्रिसमाकलन यानी ट्रिपल इंटीग्रल वाले चैप्टर्स में से ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो जैसा कि अब यहाँ पर आप सेक्शन सी देख सकते हैं, जो सेक्शन सी में आपका हर क्वेश्चन कितने नंबर का होगा, यहाँ पर पंद्रह नंबर का क्वेश्चन होगा। इसमें आपके चार क्वेश्चन आएंगे, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन, ये चार क्वेश्चन रहेंगे आपके। उन चार में से केवल आपको दो क्वेश्चन को ही अटेम्प्ट करना है और हर क्वेश्चन कितने नंबर का होगा, पंद्रह नंबर का। इस हिसाब से आपके जो सेक्शन सी है टोटल तीस नंबर का यहाँ पर आपके हो जाता है। तो यहाँ पर आप देखिएगा जो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ पूछा गया है यहाँ पर आपकी पदिक समीकरण यानी Pedal Equation वाले चैप्टर्स में से पूछा गया है। और ये क्वेश्चन काफी मोस्ट इंपोर्टेंट है, इस साल भी इसके आने के यहाँ पर काफी ज़्यादा चांस बने रहते हैं। तो हमने यहाँ पर इस क्वेश्चन को सॉल्व भी करवा रखा है Pedal Equation वाले चैप्टर में। तो इसके बाद यहाँ पर आप इसका बी वाला क्वेश्चन देखेंगे, जो कि यहाँ पर Partial Differentiation यानी आंशिक अवकलन वाले चैप्टर्स में से पूछा गया है और काफ़ी ईजी यहाँ पर ये क्वेश्चन है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करेंगे, जहाँ पर आपके वर्क का अनुरेखण इसका निकालना है। इसका बी वाला जो क्वेश्चन है वो आपके यहाँ पर बीटा एंड गामा फंक्शंस में से ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब बात करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की, तो यहाँ पर आप देखेंगे इसके लूप का यहाँ पर क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। इसके बी वाला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, यहाँ पर इसके जो परिक्रमण से यहाँ पर आपको घन आकृति का पृष्ठीय क्षेत्रफल यहाँ पर ज्ञात करना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, जो कि डबल इंटीग्रल यानी द्विसमाकलन का ये क्वेश्चन है। उसके बाद इसका बी वाला पार्ट देखेंगे, यहाँ पर इसका मान हमें यहाँ पर ज्ञात करना है, जहाँ पर ये वैल्यू आपको दी रखी है। अब बात करते हैं हम यहाँ पर दो हज़ार उन्नीस के पेपर पर, अभी हमने दो हज़ार अट्ठारह के पेपर पर बात करी थी। तो यहाँ पर सबसे पहले हम सेक्शन ए में यहाँ पर बात करते हैं, जिसमें नॉर्मल आपसे डेफिनेशन पूछी जाती है, जैसे वक्रता त्रिज्या, वक्रता जीवा, समघात, एनवलोप। यहाँ पर जितने भी हमने यहाँ पर आप क्वेश्चन देख सकते हैं, सभी क्वेश्चंस को हमने आपके लिए यहाँ पर सॉल्व करा रखा है। जो दो वीडियो हम हमने आपके लिए यहाँ पर बनाए हैं सेक्शन ए के लिए सेपरेट, उसमें आप देख लीजिएगा, उसी से आपका जो सेक्शन ए है वो अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा। विद सॉल्यूशन हमने आपके लिए यहाँ पर करवा रखे हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर सेक्शन बी में। तो सेक्शन बी में यहाँ पर आप देखेंगे जो कि पहला ही क्वेश्चन पदिक समीकरण में से आता है, आपके आप सबको पता ही है Pedal Equation में से, और काफ़ी ईजी ये क्वेश्चन है, बिल्कुल ही ईजी क्वेश्चन है। जिन स्टूडेंट्स ने क्लासेस हमारे यहाँ पर देख रखी है। उसके बाद यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन देखें, जो कि वक्रता त्रिज्या का ये क्वेश्चन आता है, यानी Curvature वाले चैप्टर्स में से आता है। उसके बाद हम यहाँ पर यूनिट नंबर सेकंड की बात करते हैं। यूनिट नंबर सेकंड में ये क्वेश्चन है आपके Partial Differentiation यानी आंशिक अवकलन चैप्टर्स में से पूछा गया है। इसका फिफ्थ वाले यहाँ पर क्वेश्चन देखेंगे, जो कि मैक्सिमम और मिनिमम वाले चैप्टर्स में पूछा गया है। फिर क्वेश्चन नंबर यहाँ पर यूनिट नंबर जो थर्ड है उसमें आपके Asymptotes में से क्वेश्चन आता है, आपको अच्छी तरह पता ही है। और Asymptotes वाला चैप्टर काफ़ी सिंपल यहाँ पर आपके होता है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उसी का जो सेवन्थ वाला क्वेश्चन है वो अनुलोप वाले चैप्टर्स में यहाँ पर पूछा गया है। यहाँ पर हम आपको बता दें कि जितनी भी यूनिटें हैं यहाँ पर, जैसे यूनिट नंबर थर्ड में ये क्वेश्चन आए आपके दो, सिक्स और सेवन, इन दो क्वेश्चन में से जो भी आपको अच्छी तरह से आता है उनमें से केवल एक क्वेश्चन को ही आपको अटैम्प्ट करना है, क्योंकि हर यूनिट में से इसमें दो क्वेश्चन आते हैं, उन दो में से आपको केवल एक को ही अटैम्प्ट करना होता है। अब बात करते हैं हम यहाँ पर यूनिट नंबर फोर्थ की। यूनिट नंबर फोर्थ में यहाँ पर आप ये क्वेश्चन देख सकते हैं जो कि चाप की लंबाई का यहाँ पर चैप्टर है, इसी का नाइन्थ वाला क्वेश्चन है जो कि यहाँ पर इसकी आकृति का आयतन यहाँ पर ज्ञात करना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ यहाँ पर देखेंगे जो कि यहाँ पर बीटा एंड गामा फंक्शंस में से ये क्वेश्चन पूछा गया है। इसका इलेवंथ क्वेश्चन यहाँ पर आप देखेंगे जो कि ट्रिपल इंटीग्रल यानी त्रिसमाकलन वाले चैप्टर्स में से यहाँ पर पूछा गया है। अब बात करते हैं हम यहाँ पर सेक्शन सी की। तो सेक्शन सी में जिसमें हर क्वेश्चन आपका पंद्रह नंबर का होता है और चार क्वेश्चन आते हैं, चार में से केवल दो क्वेश्चन को ही आपको अटेम्प्ट करना होता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो क्वेश्चन क्या सिद्ध कीजिए कि asteroid x equal to a cos cube t, यहाँ पर ये क्वेश्चन हमने यहाँ पर करवा रखा है जो कि Pedal Equation का ये क्वेश्चन है, काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर आपकी ये। उसी के बाद इसका बी वाला पार्ट देखेंगे जो कि यहाँ पर आपको जो कि आंशिक अवकलन वाले चैप्टर्स में से पूछा गया है। यहाँ पर आप देखेंगे ऐसा ही सिमिलर क्वेश्चन यहाँ पर आपके दो हज़ार अट्ठारह में पूछा गया था और ये दो हज़ार उन्नीस में भी यहाँ पर ये क्वेश्चन देखने को यहाँ पर मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं कि क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा यूनिवर्सिटी एग्जाम में रिपीट होते हैं। एक बात का यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा कि अगर यहाँ पर आप क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ कर रहे हैं तो इसके जो दोनों भाग है क्वेश्चन नंबर यहाँ पर इसके उपखंड ए और बी, इन दोनों को आप जरूर कीजिएगा, तभी यहाँ पर आपको पंद्रह नंबर यहाँ पर मिलेंगे। इसलिए इसके उपखंड करना यहाँ पर जरूरी होता है। जैसे यहाँ पर आप क्वेश्चन नंबर थर्टीन करते हैं तो इसमें भी दो भाग दे रखे हैं ए और बी। तो यहाँ पर आप जितने भी यहाँ पर क्वेश्चन आएंगे ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन, इन चारों क्वेश्चन में से आपको दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, लेकिन जो इनके उपखंड रहते हैं जैसे थर्टीन का आप ए और बी, इन दोनों को करना आपके लिए यहाँ पर अनिवार्य होता है। और यहाँ पर आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि वक्र का यहाँ पर आपको अनुरेखण करना है। उसके बाद यहाँ पर इसी का बी वाला पार्ट यहाँ पर आपको दिया गया है जो कि बीटा एंड गामा फंक्शन में से क्वेश्चन पूछा गया है। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन यहाँ पर आप देख सकते हैं जहाँ पर उपनिवेश क्षेत्रफल हमें यहाँ पर ज्ञात करना है। फिर इसी का बी वाला पार्ट यहाँ पर आपके पूछा गया है जैसे कि यहाँ पर आपको इसकी ठोस आकृति का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। फिर आता है फिफ्टीन क्वेश्चन का ए वाला भाग है जहाँ जो कि आपके डबल इंटीग्रल वाले चैप्टर्स में से पूछा गया, यानी द्विसमाकलन का ये क्वेश्चन हो जाता है। ओके, अब बात करते हैं हम यहाँ पर दो हज़ार बाईस के पेपर पे जो कि आपके पिछले साल का यहाँ पर पेपर है, जो कि पिचहत्तर नंबर का आपका पेपर पूछा जाता है, आप सबको पता ही है। सेक्शन ए है जिसमें दस क्वेश्चन आते हैं, जिसमें नॉर्मली आपके ध्रुव, अर्धस्पर्शी, अधोलंब, वक्रता, त्रिज्या, यहाँ पर संयुक्त फलन, जेकोबियन, केंद्रज, अनंत स्पर्शी क्षेत्रफल, चाप कलन, गामा फंक्शन, इसमें नॉर्मली आपसे ज़्यादातर डेफिनेशन यानी परिभाषा ही पूछी जाती है और ये सभी परिभाषा हमने यहाँ पर आपको सॉल्व करवा रखी है उस सीरीज में, उसे आप जरूर देख लीजिएगा, वो वीडियो आपको उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर सेक्शन बी में, तो हर आप देखेंगे हर यूनिट में से दो क्वेश्चन आएंगे, सेकंड और थर्ड, इनमें से आपको केवल एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। जैसे यहाँ पर क्वेश्चन है ध्रुवांतर रेखा तथा स्पर्शी के मध्य कोण को स्थापित कीजिए, ये क्वेश्चन भी हमने आपके लिए करवा रखा है। उसके बाद इसका जो थर्ड क्वेश्चन यहाँ पर आपके पूछा गया है। उसके बाद यूनिट नंबर सेकंड में आप देखेंगे जहाँ पर Partial Differentiation यानी आंशिक अवकलन में से चैप्टर आता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद इसका फिफ्थ वाला क्वेश्चन यहाँ पर आप देखिएगा, ये मैक्सिमम और मिनिमम वाले चैप्टर्स में से पूछा गया है। फिर यूनिट नंबर थर्ड में यहाँ पर आप देखेंगे अनंत स्पर्शी का ये क्वेश्चन हो जाता है, जिसमें आप सबको पता है काफ़ी विधि होती है, लिमिट मेथड होता है, इंस्पेक्शन मेथड होता है, ऑब्लिक मेथड यानी तिर्यक विधि होती है।
उसके बाद यहाँ पर सेवन्थ वाला क्वेश्चन देख सकते हैं, यहाँ पर आपको इसका आवश्यक प्रतिबंध यहाँ पर आपको निकालना है। फिर यूनिट नंबर फोर्थ आ जाती है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन यहाँ पर आपके आता है। उसके बाद इसी का नाइन्थ वाला यहाँ पर आप क्वेश्चन देखिएगा, जो कि यहाँ पर अनंत स्पर्शी, यहाँ पर अनंत स्पर्शी की परितः परिक्रमण से यहाँ पर आपको घन आकृति का क्या निकालना है, आयतन निकालना है। फिर यूनिट नंबर फिफ्थ आ जाती है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, जो कि यहाँ पर बीटा इन गामा फंक्शन का क्वेश्चन है। इसके बाद इलेवंथ वाला क्वेश्चन देखिए, जो कि द्वि समाकलन यानी डबल इंटीग्रल का ये क्वेश्चन हो जाता है। अब बात करते हैं यहाँ पर सेक्शन सी में, जिसमें आपको पंद्रह नंबर का एक क्वेश्चन आता है। इस हिसाब से आपके दो क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने होते हैं। टोटल ये आपका सेक्शन सी तीस नंबर का हो जाता है। यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा गया है, जो कि बीटा इन गामा फंक्शन का ये क्वेश्चन है और काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। ओके, उसके बाद यहाँ पर इसी का बी वाला पार्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो कि यहाँ पर पूछा गया इसका क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। फिर थर्टीन का ए वाला भाग देखेंगे, जहाँ पर ये ट्रिपल इंटीग्रल यानी त्रिसमाकलन का ये क्वेश्चन है। उसी के बाद इसका बी वाला पार्ट भी यहाँ पर आप देख सकते हैं, जहाँ पर आपको इसकी चाप की लंबाई यहाँ पर ज्ञात करनी है। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन यहाँ पर हो जाता है, जहाँ पर आप देखेंगे आयताकार ठोस यहाँ पर गोला दे रखा है, यहाँ पर आपको निकालना है इसका। फिर इसका बी वाला पार्ट देखेंगे जो कि आपके वर्क का अनुरेखण वाले चैप्टर्स में से पूछा गया है। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन यहाँ पर आप देखेंगे, जहाँ पर यह का यहाँ पर कार्डियोइड का यहाँ पर आपको प्रतिच्छेदन कोण यहाँ पर आपको ज्ञात करना है, जो कि I think यहाँ पर वक्रता वाले चैप्टर्स में से क्वेश्चन पूछा गया है। इसका बी वाला पार्ट देखेंगे, जहाँ पर आपको नति परिवर्तन बिंदु यहाँ पर ज्ञात करना है। तो यहाँ पर ये हमने लगभग तीन चार साल पुराने यहाँ पर आपके पेपर का एनालिसिस करा है। इसमें आपके दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस का पेपर नहीं थे, क्योंकि दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस में फर्स्ट ईयर के एग्जाम नहीं हुए थे, इसलिए हमने यहाँ पर दो हज़ार अट्ठारह, उन्नीस और साथ में यहाँ पर बाईस के पुराने साल के पेपर का यहाँ पर हमने एनालिसिस किया। तो हमने यहाँ पर आपको सेक्शन ए के लिए बता ही दिया कि हमने यहाँ पर सेपरेट आपके लिए दो वीडियो यहाँ पर बना रखे, उसी में से आपको ज़्यादातर क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, विद सॉल्यूशन करा रखा है। साथ में यहाँ पर आपकी जो Differential Calculus वाली यानी अवकलन गणित बुक रहती है, उसमें काफ़ी चैप्टर जैसे Curvature हुआ, यहाँ पर Pedal Equation हुआ, Partial Differentiation हुआ, साथ में यहाँ पर आपके और भी आपके Asymptotes यानी अनन्त स्पर्शी वाला चैप्टर हुआ, ये सभी हमने सॉल्व करा रखे हैं। इसमें से काफ़ी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। पूरा चैप्टर हमने सॉल्व करा रखा है। इन सभी की PLAYLIST का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में जो सेकंड बुक होती है Integral Calculus यानी समाकलन गणित वाली, उसमें हमने बीटा एंड गामा फंक्शंस को सॉल्व करवा रखा है, उसे भी आप देख सकते हैं। I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर तब भी आपके कोई डाउट कोई क्वेश्चन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और ऐसी स्टडी मटेरियल, ऐसे ही यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा से रिलेटेड अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।